Hello everyone, welcome to Abhiyanta maths. दोस्तों, Abhiyanta maths यूट्यूब चैनल पे आपका तहे दिल से स्वागत है। आपका क्यूट सा चैनल Abhiyanta maths में आपका तहे दिल से स्वागत है। इस वीडियो में आज हम बात करेंगे lrc Amin और kanoongo के बारे में। एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक सर्वेइंग हम लोग लेकर आए हैं। फंडामेंटल ऑफ सर्वेइंग देखेंगे, इसमें चैन, टेप, साथ ही साथ रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन, करेक्शन, एरर के महत्वपूर्ण सवालों को हम लोग आज डिस्कस करेंगे। तो आप वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक बने रहिएगा। ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा, आपके प्रिपरेशन में छोटी सी हेल्प हो जाएगी। चलिए, साथ ही साथ दोस्तों इसको आप एक टेस्ट के रूप में लीजिए और अपने आप को जज करिए, ठीक है ना। आज हम लोग टोटल 25 क्वेश्चंस करने वाले हैं सर्वेइंग का, फंडामेंटल ऑफ सर्वेइंग का, वो साथ में आप कीजिए, ठीक है ना। लास्ट में आप कमेंट करके बताइए कि आपका कितना सही हुआ। चलिए दोस्तों, लेक्चर को कंटिन्यू करते हैं। उससे पहले मोटिवेशनल थॉट के साथ मैं अपनी क्लास का आगाज़ करता हूँ। देखिए दोस्तों, कह रहा है अगर फर्श से अर्श तक पहुँचना है, अगर आपको फर्श से अर्श तक पहुँचना है तो मेहनत को दिन दूनी और रात चौगुनी करनी पड़ेगी मेरे प्यारे दोस्तों। तो चलिए सेशन को कंटिन्यू करते हैं। आपका देखिए स्टूडेंट्स असाइनमेंट है, आप सबों के लिए बहुत ही बेहतरीन ढंग से प्रिपेयर किया गया है। देखिए दोस्तों, चलिए पहला सवाल आपके स्क्रीन पे यूँ रहा, कह रहा है द रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन, इसी को आर एफ बोलते हैं हम। R F is one by five thousand means that the scale is, scale क्या होगा? देखिए दोस्तों, तो सी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। क्या होगा? करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा। कैसे होगा तो मैं बता रहा हूँ, ध्यान से आप समझिए। देखिए आर एफ जो होता है, देखिए 1 सेंटीमीटर को ऊपर लिख लीजिए और नीचे में लिखिए 50 मीटर, ठीक है ना। तो देखिए 1 सेंटीमीटर को रहने दीजिए एज यूजुअल, ठीक है। चलिए फिर से बता रहा हूँ मैं। देखिए 1 सेंटीमीटर को एज यूजुअल रहने दीजिए, नीचे है 50 मीटर, मीटर को सेंटीमीटर में बदलिएगा तो 100 से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। ये भी सी एम आ गया, सी एम सी एम मर गया तो वन बाई फाइव थाउजेंड के बराबर हो गया मेरे प्यारे दोस्तों। इसी तरह सारे ऑप्शन को अगर आप सेलेक्ट करिएगा, इसरो में पूछा हुआ देखिए, है ना, हेल्पफुल एग्जाम, इस तरह का सवाल आपको देखने को मिलेगा। चलिए थोड़ा सा फास्ट करेंगे, आज हम डिस्कस थोड़ा कम करेंगे, ठीक है ना। चलिए दूसरा सवाल, एकदम फिर वही सवाल है, ठीक है। दूसरा सवाल दूसरा सवाल करा है which of the following scale is the smallest one. सबसे छोटा कौन होगा? तो जिसका डिनोमिनेटर सबसे बड़ा होगा वही क्या होगा, छोटा होगा। तो आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा, वन सेंटीमीटर इक्वल टू पा फाइव हंड्रेड मीटर, ठीक है। आप मैप पे जो है एक सेंटीमीटर लेंगे, ग्राउंड पे पाँच हज़ार मीटर, ठीक है। बी ऑप्शन आपका करेक्ट हो गया। आगे बढ़ते हैं तीसरे सवाल की ओर, बहुत ही खूबसूरत सा सवाल करा, when the curvature of earth is taken into account the surveying is called as. अपना आप वॉल्यूम ऑफ क्वालिटी को बन-, बढ़ा लीजिए, एयरफोन डालकर सुनिए। तीसरा का ऑप्शन होगा जियोडेटिक सर्वे। मैंने आपको सर्वेइंग पढ़ा चुका हूँ, प्लेलिस्ट में जाकर टाइप करिए, ठीक है दोस्तों। तो तीसरा सवाल का आंसर हो गया आपका सी ऑप्शन, जियोडेटिक सर्वे। चौथा सवाल देखिए, करा the main principle of surveying is work to from. मैंने बताया था आपको, थोड़ा सा भी ख्याल होगा कि whole to part, D option correct हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते जाते हैं, सभी किसी न किसी एग्जाम में पूछा हुआ सवाल है। पांचवा करा which of the following statement is respect of map A having a scale one ratio one thousand and another map B having a scale one ratio five thousand is true. बताइए कौन सा स्केल लार्ज होगा, कौन सा स्मॉल होगा। पांचवा का आपका ये रहा, ठीक है, मैप ए लार्जर होगा क्योंकि उसका डिनोमिनेटर छोटा है, ठीक है, as compare to map B. आगे बढ़िए, छठा सवाल बहुत ही प्यारा खूबसूरत सा सवाल है जो SSC je में पूछा हुआ है। छठा सवाल रहा, करा ए स्केल रिप्रेजेंटिंग आयतर थ्री यूनिट्स। देखिए तीन यूनिट और ओनली वन यूनिट, कितना यूनिट, तीन यूनिट और only one unit and its fraction up to second plane of decimal point is. तो इसको कौन सा हम लोग स्केल बोलते हैं, तो इसको वर्नियर स्केल बोलते हैं। तो सी ऑप्शन आपका करेक्ट हो गया। आगे बढ़ते हैं, सातवां सवाल करा the if the smallest division of vernier is longer than the larger division of its primary scale the vernier is known as. उसको कौन सा वर्नियर स्केल हम लोग बोलते हैं, कौन सा वर्नियर बोला जाता है। सातवां का आपका रहा डी, रेक्टेंगुलर वर्नियर बोला जाता है। कौन सा, रेक्टे-, रेट्रोग्रेडर वर्नियर बोला जाता है, ठीक है ना। सातवां का क्या हो जाएगा, रेट्रोग्रेडियर वर्नियर, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, आठवां सवाल देखिए, आर एफ वाला सवाल ज़्यादातर पूछा जाता है। Which of the following is the large scale, large scale कौन सा है, तो आप बताइए। पहला होगा जिसका डिनोमिनेटर छोटा वो लार्ज स्केल कहलाता है। चलिए नौवां सवाल देखते हैं।
नौवां सवाल रहा यूँ स्क्रीन पे, in case of direct vernier vernier scale, देखिए करा graduation increases in the same direction in which graduation graduation of the main scale increases, ठीक है, ग्रेजुएशन इंक्रीज करेगा डायरेक्शन में, सेम डायरेक्शन में, जिस डायरेक्शन में मेन स्केल इंक्रीज करेगा, ठीक है ना। तो in case of direct vernier scale में क्या होगा, ग्रेजुएशन मेन स्केल का इंक्रीज करेगा, उसी टाइप से सेम डायरेक्शन में इंक्रीज करेगा। सी ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, दसवां सवाल देखते हैं, बहुत ही प्यारा सा। करा what is the difference between the sum of interior angle of a plane triangle and a spherical triangle of area of triangle 195 kilometre square on the earth surface. चलिए कितने डिग्री का होता है बताइए। तो वन सेकेंड का होता है, कितने सेकेंड का, वन सेकेंड का होता है, ठीक है, डिफरेंस। आगे बढ़िए, अगला सवाल इलेवन नंबर करा है, which of the following survey is use to define the property line. Property line को डिफाइन करने के लिए कौन सा सर्वे का इस्तेमाल करते हैं, तो बहुत बार मैंने बताया है कैडेस्ट्रियल सर्वे, ठीक है, बी ऑप्शन करेक्ट हो गया। आगे आपका सवाल रहा ये बारह नंबर जो SSC je 2018 में पूछा हुआ है, करा the vernier that is celebrated in the direction of opposite to the main scale is called, उसको क्या बोला जाता है, तो अभी मैंने बताया था रेट्रोग्रेडर वर्नियर, ठीक है, रेट्रोग्रेड वर्नियर बोला जाता है। चलिए आगे देखते हैं, अभी हम मैंने बारह नंबर सवाल देख लिया, तेरह नंबर देखते हैं। चलिए थोड़ा सा समझिए, चलिए तेरह नंबर देखते हैं। करा, चलो इसको एडजस्ट कर लेते हैं थोड़ा सा, चलिए आ गया। करा which of the upper limit of survey area square kilometre for use of plane survey के लिए। चलिए बताइए, ऑप्शन आपके स्क्रीन पे रहा, ए ऑप्शन अढ़ाई सौ, बी तीन सौ, सी साढ़े तीन सौ, डी साढ़े चार सौ। बताइए तेरहवा का आंसर क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा दो सौ पचास, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, चौदहवा सवाल देखते हैं। देखिए चौदहवा सवाल रहा यूँ, करा calculate the length of one division of the vernier scale if the least count of the combination of main scale and vernier scale is point zero zero two M M, the least count of main scale is, least count कितना होगा, चौदह का बताइए आंसर, बी हो जाएगा जीरो पॉइंट नाइन एट। चलिए अगला सवाल पंद्रहवा सवाल देखिए, करा an area of field 250 square centimetres from a shrunk map having shrunk factor 0.9 दिया गया है। Calculate the original area on the field if the original scale of the map 1 centimetre equal to 50 M M. चलिए बताइए, कैलकुलेट करना है original area on the field क्या होगा। पंद्रहवा का बताइए, डी ऑप्शन सही हो जाएगा, आप कैलकुलेट करिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। सोलहवां सवाल टेस्ट के रूप में, इसलिए मैंने डिस्कस कम कर रहा हूँ थोड़ा। A line of 5 metre on the original map is shrunk to 4.6 metre. Calculate the shrunk scale if the original scale on the map is एक 1 सेंटीमीटर इक्वल टू 80 मीटर। चलिए बताइए सोलहवां का कौन सा आंसर होगा। तो सी ऑप्शन सही हो जाएगा, 1 सेंटीमीटर इक्वल टू 86.95 मीटर। चलिए सत्रहवां सवाल देखते हैं। करा the scale in which three successive dimensions can be measure at a time is called, उसको क्या बोलते हैं? मैंने अभी बताया था, ये सवाल रिपीटेड है। डायगोनल स्केल, पूछने का तरीका अलग है। अठारहवां सवाल देखते हैं। करा है सर्वेयर, चलिए अठारहवां सवाल, a surveyor measure a distance between two points on a map of R F one by hundred is one sixty metre, but he later found the use to wrong R F one fifty. What is the correct distance between the two point के बीच करेक्ट डिस्टेंस क्या होगा? तो डी ऑप्शन सही हो जाएगा, 120, करेक्ट डिस्टेंस 120। चलिए उन्नीसवां सवाल कह रहा है 10 divisions of a vernier scale are equal to 11 divisions of main scale of each point one M M. What is the least count of vernier scale? Vernier scale का लीस्ट काउंट क्या होगा? तो 0.01, इसी को लिखा जाता है 0.01। बी ऑप्शन करेक्ट हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग, बीसवां सवाल की ओर अग्रसर कर गए हैं। वीडियो को लाइक शेयर करते रहिए आप सब। चलिए देखते हैं हम लोग बीसवां सवाल। With an increase in the denominator of the representative fraction the scale of the map will be, क्या होगा बताइए। करा denominator of the representative increase करेंगे तो स्मॉल होगा, क्या होगा? तो बीसवां सवाल का ये होगा, स्मॉल बोले तो डिक्रीज होगा, ठीक है। डिनोमिनेटर अगर ज़्यादा रहेगा तो आर एफ क्या होगा? छोटा होगा, ठीक है, यानी डिक्रीज। आगे बढ़िए, इक्कीसवां नंबर सवाल देखिए। करा which of the following figures are equal to 1 acre. 1 acre के बराबर कौन है? पहला स्टेटमेंट है 43,560 स्क्वायर फीट 2.4 गंटर्स होगा, ठीक है। करा है 100 स्क्वायर गंटर्स एंड Four point four eight five square yards, ठीक है। चलिए देखते हैं ऑप्शन अल्टरनेटिव में कौन-कौन सही है। चार गो ऑप्शन आपके सामने था। आगे देखते हैं, ये किस्मा का जो आंसर होगा आपका ये हो जाएगा वन टू थ्री, दोनों सही है, वन टू थ्री इसको छोड़कर सब सही है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, बाईसवां सवाल देखते हैं हम लोग। कह रहा है which of the following condition require geodetic surveying. Geodetic surveying के लिए कौन सा है, तो आप सबों को पता है surveyor of country, survey of a country, ठीक है, सर्वे ऑफ ए कंट्री। चलिए आगे बढ़ते हैं, तेईसवां सवाल देखते हैं। I hope आपको लेक्चर पसंद आ रहा होगा। कह रहा है ये scale one inch fifty feet is mention on a world map, world map पे मेंशन है, what is the corresponding equivalent scale कौन सा होगा। और तेईसवां का बी ऑप्शन सही हो गया, एक centimetre equal to six metre. चौबीसवां सवाल, चौबीसवां सवाल आप खुद बनाइए, ये भी पूछा हुआ सवाल है ई एस सी में दो हज़ार सोलह में। कह रहा है surveyor of India publishing toposheets using a scale of, कौन सा स्केल में पेश किया जाता है, तो चौबीसवां का डी हो गया one by fifty thousand, one by fifty thousand. I hope आप चीज़ों को समझ पाए होंगे। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कुछ और नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रहिए, स्वस्थ रहिए और मन से पढ़ाई करते रहिए। Thank you so much मेरे साथ वीडियो में बने रहने के लिए, तहे दिल से धन्यवाद।